विल अगर आप यूज कर रहे हो तो इसको बिल्कुल ग्राक्ट माना जाता है यू कान यूज विल इंस्टेड ऑफ शेल तो रईट लेकिन जब हम पुरानी बुक्स पढ़ेंगे या हम जो नोट्स पुराने पढ़ेंगे तो उसमें क्या होगा कि शेल के भी यूजिस है तो शेल कहां पर use होता है, will कहां पर use होता है, ये clear तो होना चाहिए, तो उसके लिए ये video बनाई गई है, तो start करते हैं uses से, तो first अगर बात करें, शेल और will की future tense में use होता है, जी हाँ, बिलकुल will और शेल, ga, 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 ga means future tense, उसके लिए use होता है, शेल कहां use होता है, शेल यूज होता है फर्स्ट पर्सन के साथ फर्स्ट पर्सन मिन्स आई और वी इनके साथ हम कैसे यूज करते हैं एक्जाम्पल है एक जो मैंने लिखी है इस वे से आई शेल गो टू जैपूर आप कुछ भी बोल सकते हो तो शेल का जो यूज रहेगा वो हमेशा फर्स्ट पर्सन मिन्स आई और वी के साथ रहेगा और विल का यूज विल का यूज जो पैंडिंग है सेकेंड और थर्ड पर्सन सेकेंड पर्सन मिन्स यूज एंड थर्ड पर्सन मिन्स ही शी एट दिल तो इनके साथ हमेशा हम विल यूज करेंगे और एक example देख लेते हैं, sentence में कैसे use होगा, you will come for the party, आप party के लिए आओगे, तो इस वे से आप will as shell का use आप कर सकते हो future tense के लिए, अब होता क्या है कहीं बार, shell की जगा will और will की जगा shell use हो जाता है, वो कैसे होता है, actual में वो जो use होता है, वो use होता है as a model, model means strong kind of feeling, for example, किसी को threat कर रहे हो, धमका रहे हो, या फिर कोई promise कर रहे हो, determination means इरादा कर रहे हो, willing show कर रहे हो, तो इन सब को हम जो use करते हैं, उसको बोलते हैं model, यह model में कैसे use होते हैं, shell use होता है, second person you, और third person he, she, it, they के साथ, means यह अपनी place ही change कर लेते हैं, जहाँ वो पहले use हो रहा था first person के साथ, और अब वो as a model, अगर बात हुई है, धमकारने की, willing के, advice के, determination की, तो वो use हो रहा है, second person और third person के साथ, एक example है, he shall surely attend the function, वो surely, पक्का है कि वो function attend करेगा, तो इसमें एक surety है, surety के लिए हमने क्या किया, हमने will की जगा पे, he के साथ, shell का use कर दिया, और will कैसे use होता है, बिलकुल, वो भी opposite हो जाएगा, जहाँ वो use हो रहा था, second person और third person के साथ, अब यह use हो रहा है, first person, I और V के साथ, कैसे, for example, अगर threat की बात कर ले, I will break your head, मैं तेरा सिर तोड़ दू हो रही है, तो यह will के साथ होगी, I जब आ रहा है, तो will के साथ आ रहा है, means यह है, कि अगर तो future tense के लिए use कर रहे हो, shell और will, तो यह use होते है, shell first person, or will, second or third person, लेकिन, अगर आप use कर रहे हो as a modal, means आपकी बात के अंदर, कोई modal, strong kind of feeling आ बोल सकते हो, कि आ रही है, तो यह सेट में कभी confused नहीं होगे, तो यह वीडियो था आपके लिए specially, कि जो भी बच्चे problem हो रही है, shell or will में वो आपका clear हो जाए, so thank you so much for this video.